उतर में ब flash में विउजी पी जीतते आई हैं और जो गड़ बोला जा रहा है वो मालता और मुर्सिदा बाद के लोग बोला जा रहा है क्यूंकि मालता मुरसिदा बाद में मुसलुमान अदीख है तो उतर नोधर स्वी हो रही है और बंगाल में जैसा बोल रहे हैं कि क्रांती हो रही है लोग दीदी के अत्याचारों से त्रस्त आ चुके हैं लोग दीदी से छुटकारा पाना चाते हैं तो वो जो गड़ है जो गड़ है भी अभिसेक बनर जी का जो गड़ है तक 24 परगना में पूरी तरह से ध्वस्त होने वाला है क्योंकि लोगों को एक बंगाल के लोग जो है वो silent voter होते हैं 2019 में हाठ एक नारा भी जला था चूबचाप कमल चाप तो इस बार भी नारा चल रहा है चूबचाप कमल चाप तो बंगाल को लोग इसी तरह वोट करेंगे उनको लग गया है कि BGP आएगी तो BGP को वोट देंगे लोगों में थोड़ा डर थां एक संसे था कि पता नहीं बीज़िपी आएगी कि नहीं आएगी क्योंकि लोगों को डर है कि यदि TMZ गलती से आ गई तो उनको घर छोड़े के भागना पड़ेगा उनके लिए जीवन खत्रेपे हो जाएगा लेकिन जो जिस तरह से नतीजे आ रहे हैं, जिस तरह से रुझान आ रहे हैं, जिस तरह से लग रहा है कि विजट पी आने वारी तो बाजपा बेंगाल के लोग कोई गलती नहीं का रहेंगे और वो बेज़िएकर की वोट करने वाले हैं। आमीन अंचल में किसानों के वोट का क्या प्रभाव आप देख रहे हैं हाँ सर ये भी बात है कि जो किसान सम्मान निदी है दीदी उसको पस्चिम मंगाल में लागू नहीं करने दी है तो ये बात लोगों तक जन जन तक पहुची है इसको पहुचाने में जो राष्ट्रिय स जो टीवी का जो माध्यम है टीवी के माध्यम से टीवी यहां पस्चिम मंगाल में घरो घरो में है तो उन्होंने जगा-जगा पे सबसे पहले बिजली पहुचा और इसके बाद फिर जो इंटरनेट पहुचा है मुखे समभानी के माद्यम से जो इंटरनेट पहुचा है, सोसल मीडिया पूचा है तो इसका बहुत बड़ा फैदा BGP को होता है तो ये बात लोगों तक पहुँच गई है कि दीदी 6,000 रुपया किसानों को नहीं मिलने दे रही है दीदी आयुस्मान भारत में जो 55,000,000 रुपया मिला है मिलना चाहिए जो किसी गरीब को बिमार होता है तो वो नहीं मिल पा रहा है क्योंकि दीदी ने ये बोला था कि हम आयुस्मान भारत पश्चिम मंगाल में लागू नहीं करेंगे क्योंकि सभी पे लागू होगा नहीं, सभी को मिलेगा नहीं, हम सब को देंगे तो दीदी ने यहाँ पे एक कार्ड चला है, स्वास्त साथी कार्ड, जिसके माध्यम से भी वो पांच लाग रुपया देती है लेकिन वो अभी लागू किये हुए, दो-तीन महिना हुए है मतलब उन्होंने वैसा वादा किया है, गोस्तरा किया है, दो-तीन महिना हुए है और उसका लाब किसी को मिल नहीं रहा है, किसी भी प्राइबेट हॉस्पिटल में, सरकारी हॉस्पिटल में जाते हैं और ये बहुत ही common sense की बात है, जनरल की बात है कि लोग कोई भी चाहता है क्योंकि लोगों के घर बरबाद हो जाते हैं, घर में कोई यदि बीमार पढ़ जाये तो लोगों के घर बरबाद हो जाते हैं, जो उनकी saving है, वो पूरी की पूरी saving खतम हो जाती है यदि पांच लाख रुपया उनको मिलता है, तो वो उनको बहुत बड़ा लाब करता, तो ये इसका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ेगा, किसानों से भी हमने बात की, तो किसान भी चाहते हैं कि उनको वो 6 हजार रुपया जो मिलता है मिले, क्योंकि यदि आपके घर में कोई समस्या आ गई तो आपके अर्थवेस्था तग्मगा जाते हैं, जैसे सुकला जी जो बात करे थे, जो हम लोग मालदा में गए थे, जो तेरा साल की लड़की को जो मुसल्मान भगा के ले गया था, या उसका पहरड कर लिया था, तो तेरा साल की लड़की थी, वो 7-8 व पुलिस के चक्कर लगाते हैं, जानते ही हैं कि किस तरह से जब केस होता है, तो कैसे पुलिस चक्कर लगवाती है, आपके एक मोबाइल भी खो जाता है, तो पुलिस चक्कर लगवाती है, तो किसी की घर की छोटी लड़की 13 साल की चली गई है, तो उनको महीने बर से चक्कर जाती है पांच लाग रुपे में उप्चार हो जाता है तो एक बहुत बड़ी रहत होती है बहुत बड़ा बहुत अच्छा काम होता है लेकिन वो दीदी अपने इगो के चक्कर में लागों नहीं होने देती है उसके बाद जो प्रदान मंतरी ग्रामीर सड़क योजना है यह व क्या सकते हैं व हुआ पैंच क्क्री के उसके साथ ऐट किल की लाग वी लगो यहाँ हम calculate सब्किन मिलने मिल लोगों और शौन ये तो मतलब पांच किलो चावल भी नहीं तुम दे रहे हो और वो चावल का करते क्या थी आभी कुछ दिन पहले इन्होंने पांच रुपे में डीम भाद अर्था अंडा पांच रुपे में अंडा भाद देती हैं ये अब वो भी हम लोगों ने देखा कि कुछ दिन तो मिला ज है तो 200 लोग की लाइन है और आप बारा बजे से लेकि तीन बजे आपका नंबर आए तो आप कैसे बोजन करेंगे उसके बाद कई तरह इस तरह की रिपोर्ट आएं कि गाडिया भर भर के चावल डाल जो है रोहिंग्या के जो बस्ती होती थी क्योंकि उनका तो कई लोगो रिष्टिदार संबंधियों को भी मिलेगा तो इस तरह का काम किया है दीदी ने और दीदी की सारी बातें लोगों तक पहुच रही हैं डिजिटल माध्यम से टीबी के माध्यम से आप लोगों के माध्यम से तो यह दीदी को बहुत बड़ा देदी के यह नुक्सान इतना गुसे में हैं दीदी से ने तो दीदी को तो लोग देभी मानते थे दीदी को लोग सेरनी बोलते थे दीदी के नाम पे एक पिक्चर वी बनी बागिन मतलब सेरनी नाम से दीदी के नाम पे पिक्चर बनी है जब दीदी आई थी तो लोग उनको पूजा करते थे हम लोग डाली देते हैं मतलब आप कहरें एक दम से जमीन खिसक गई है हाँ